नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंखना उम्योपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, एक वीडियो में हमने आपको नुक्सा बताया जिसमें आप बालों को बड़ा काला घना और खुबसूरत रेश्मी बनाने का उपाए लेकिन उसमें अंडे का इस्तमाल था, हो सकता है हमारे कुछ साथी अंडे का इस्तमाल एक का इस्तमाल ना करना चाहे तो मैं आपको बताता हूँ, जादोई नुक्सा आपके बालों को काला घना रेश्मी खुबसूरत करने का जिससे की आप इन महेंगे सैंपू और महेंगे दिखावे वाले छलावे वाली चीजों से बच जाएंगे और घर बैठे ही, घर में रखे समान से ही आप अपने बालों को खुबसूरत बना सकींगे यहाँ जादोई नुक्सा बनाने का मेरा मकसद यह है, जो जहसotine मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि कैसे आपको कितने कम पैसे में, आपको कितने कम पैसे में आपको बेहतर इलाज दे पाओ, बेहतर उपाय दे पाओ और वो उपाय जिसमें शायद हमारी जरुवर्वर भी ना पड़े, आप खुद करिए, उसका लाब उठाइए और दूसरों को भी यहां बाते बताईए ताकि समाज इसका लाप पाए और यहां जो दो से पांच बिलियन डालर की कास्मेटिक इंडस्ट्री है इसको खत्म तो नहीं करा जा सकता लेकिन इसको सीमित करा जाए आज गरीब से गरीब आदमी ट्यूब खरीद रहा है बच्चे परिवार के दबाउड डालते है कि साब वो ट्यूब में हमको फलानी हीरोईन खुबसूरत दिखी थी वो ट्यूब उसने लगाया तो उसको चमक गई थी वो ट्यूब उसने लगाया तो उसके बाद देखे क्या वो समुंदर के पास जो है वह आड़ सूट कर रही थी और आड़ सूट करके वो आड़ हम लोगों को देखने को मिल रहा था काले घने रेस्मी बाल कुछ आड़ में तो साब ऐसा दिखाया गया बाल बड़ा एक तेल आया था बड़ा खुबसूरत बीच पे बड़ा विका जिसमें की फ्रंट कवर पे अखवार का जो फ्रंट पेज होता था उस पे फोटो आती थी कि एक महिला थी वो बाल उसके बाल पहरों तक के होते थे मतलब हद है अपनी बात को कहने की तो उस एड़र्टीजमेंट मुझको याद है अब तो उसका डाउन हो गया मामला लेकिन ऐसा कोई मरीज ऐसा कोई व्यक्ति हम जल्दी नहीं देखते जिसने वो तेल ना लगाया हो जिसमें की वो महिला का बाल सर से लेके पूरा पैर तक आता था लोगों के कमर तक आते हैं उसको पैर तक आदे लगा तो मैं आपको अच्छा नुक्सा बताता हूं इससे अपने बालों को आप खुबसूरत रख सकें बालों को आप मजबूत रख सकें बालों को आप रिश्मी रख सकें चलते हैं उस सफर पे जिस पे आपको जा और यहां आपको 10 से 12 रुपए के खर्चे में आप अपने मकसद को पूरा कर लेंगे पहुँ छोटी सी बात है आप थोड़ा सा दही लीजे एक बड़ा चम्मच या दो चम्मच दही ले लीजे दही में थोड़ा सा आप शहट डाल लीजे और उसमें आप केला डाल लीजे केला बनाना जो होता है उसको आप मैश कर लीजे और उसी दही में डाल लीजे और एक चम्मच सरसों का तेल यानि की मस्टर्ड ओयल ये चार चीजें आप लीजे, इन चारों चीजों को आप अच्छे से फेट लीजे, इन चारों चीजों को आप दो घंटा बालों में लगा लीजे और उसके बाद आप बालों को धो लीजे मैं फिर बताता हूँ, आप दही लीजे, दही में आप केला फेंट लीजे, केला डाल लीजे, शहट डाल लीजे, और सरसो का तेल यानि मस्टाड ओए डाल लीजे, इन चारों चीजों को जो पेस्ट त्यार हो, इसको आप दो घंटा बालों पे लगा लीजे, जिसको जितना टाइम हो, वक्त हो, वक्त बड़ा किम्ती होता है, और इसको आप कर लीजे, और इसको लगाने के बाद आप बालों को धो लीजे, और धोने के बाद जो आप बाल देखेंगे, वो आपको बाल आपके सर से लेके पैर तक तो नहीं बढ़ेंगे, लेकिन जो आपके बाल है, बाल का जितना डामेज है वो कंट्रोल हो जाएगा और आपके बाल रेश्मी हो जाएगे यहाँ नुकसा आप करिए हमको आप कमेंट पोर्शन में लिखकर इसके बारे में बताईए और अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको दूसरों को भी बताईए ताकि इससे सब का लाब हो सके 5 रुपय का दही 2 से 5 रुपय का शहद 5 रुपय का चेला और 2 रुपय का कड़वा यानि की सरसों का यानि की मस्टर्ट ऑल हो गए 17-18 रुपए 18-17 रुपय में आपको वो चीज मिलेगी चो आपको 2000 के हेयर ओयल में नहीं मिलेगी आप करके देखें और हमको बताएं आपके जवाब का इंतजार रहेगा आपके इस वीडियो को शेयर करने का इंतजार रहेगा अगर आपको यहाँ बात हमारी अच्छी दिख रही हो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारा साथ यो ही अपना प्यार बनाए रखिएगा और अपने को जोड़े रखिएगा आपका हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अपने के लोड़े रहने के लाल दोड़ेंस साथ शौरा सी अपने की योड़ेंस कि की समीज आपका हमारे स欸ना की अपने का पना आपकाने के लोड़ेंस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो